सवाल नंबर एक, किस व्यक्ति को इंश्योरेंस कंपनी इंश्योरेंस नहीं देती? दोस्तों, जैकी चैन और उनकी स्टंट टीम को सभी बीमा कंपनियों ने ब्लैक लिस्टेड किया है, इसलिए जब भी उनकी फिल्मों में किसी को चोट लगती है तो उन्हें पूरा भुगतान करना पड़ता है। सवाल नंबर दो, किस देश में समोसे को बैन किया हुआ है? दोस्तों, सोमालिया देश में समोसा बैन है क्योंकि यहाँ भूखमरी से मरे जानवरों का मीट समोसे में इस्तेमाल किया जाता था। वहीं सोमालिया में समोसे को आक्रामकता का प्रतीक माना जाता है, इसलिए इसे पूरी तरह से बैन कर दिया गया है। सवाल नंबर तीन, किस देश में मोटा होना गैरकानूनी होता है? दोस्तों, जापान में मोटा होना भी गैरकानूनी माना जाता है। यहाँ पर पैंतालीस से छिहत्तर वर्ष के पुरुषों के लिए पचासी सेंटीमीटर तथा महिलाओं के लिए नब्बे सेंटीमीटर कमर तय कर दी जाती है। इससे ज्यादा होने पर आप पर जुर्माना लगाया जाता है। सवाल नंबर चार, किस जानवर को कभी पालतू नहीं बनाया जा सकता? दोस्तों, जेबरा एक ऐसा जानवर है जिसे हमने कभी भी पालतू नहीं बनाया है। गेंडे विशाल होते हैं और शाकाहारी होने के बावजूद भी हम इसे पालतू नहीं बना सकते। वहीं पांडा जानवर को भी पालतू नहीं बना जा सकता। सवाल नंबर पाँच, दुनिया का सबसे मजबूत फोन कौन सा है? दोस्तों, दुनिया का सबसे मजबूत फोन सोनिम X P three three zero zero है, जिसे चौरासी फीट की ऊंचाई से गिराया गया, लेकिन इसके बाद भी यह फोन बिल्कुल सही रहा। इस फोन का record Guinness book of world record में भी शामिल है। सवाल नंबर छह, किस जानवर का दिल एक मिनट में एक हजार बार धड़कता है? दोस्तों, एक तितली का दिल एक मिनट में पाँच सौ बार धड़कता है और छिपकली का एक मिनट में एक हजार बार, जबकि इंसान का दिल एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। सवाल नंबर सात, किस देश में स्कूल के बच्चों के बाल काले किए जाते हैं? दोस्तों, जापान के कुछ स्कूलों में सभी बच्चों के लिए एक विशेष तरह का रूल बनाया गया है जिस पर सभी बच्चों के बालों का रंग काला होना अनिवार्य है। यदि प्राकृतिक रूप से बाल काले नहीं हैं तो उन्हें काला करने की सलाह दी जाती है। यहाँ पर ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि बच्चे रंग बिरंगे बालों के साथ स्कूल में स्टाइल न मार सके। सवाल नंबर आठ, किस देश में फोन फेंकने का खेल खेला जाता है? दोस्तों, फिनलैंड में एक अजीबोगरीब खेल खेला जाता है जिसमें व्यक्ति अपने फोन को दूर फेंकने की कोशिश करता है। जो सर्वाधिक दूरी तक अपने फोन को फेंक देगा वही विजेता होगा। सवाल नंबर नौ, किस बिल्ली के इंस्टाग्राम पर पाँच लाख से भी ज्यादा फॉलोअर्स है? दोस्तों, इंस्टाग्राम पर एक बिल्ली वैम्पायर कैट के नाम से फेमस है और इसके अकाउंट में पाँच लाख से भी ज्यादा फॉलोअर्स है। बिल्ली अपने चेहरे के गुस्से वाले भाव और वैम्पायर जैसे दांतों की वजह से इंस्टाग्राम पर स्टार कैट बन गई है। सवाल नंबर दस, किस देश में बुद्ध की मूर्ति के साथ फोटो खींचना मना है? दोस्तों, श्रीलंका में बुद्ध की मूर्ति के सामने सेल्फी लेना गैरकानूनी है क्योंकि वहां के लोगों का मानना है कि भगवान बुद्ध को पीठ दिखाना उनका अपमान करने के बराबर है। आप कभी भी श्रीलंका जाओ तो यह बात जरूर याद रखिएगा। सवाल नंबर ग्यारह, किस गांव में सबसे ज्यादा जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं? दोस्तों, केरल के मलप्पुरम जिले के कोंडिनी गांव में सबसे ज्यादा जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। जुड़वा लोगों को देखने के लिए देश भर से लोग आते हैं। इस गांव में दो हज़ार घर है, जिनमें से दो सौ से ज्यादा घरों में जुड़वा बच्चे हैं।
सवाल नंबर बारह, क्या यू पी के लखनऊ के आसमान में एलियन देखा गया है? दोस्तों यू पी के लखनऊ और उसके आसपास के जिलों में रोशनी की एक अद्भुत कतार देखी गई है जिसे लोग एलियन का नाम दे रहे हैं। दरअसल यह रोशनी एलन मस्क की स्टारलिंक के छोटे छोटे तीन हज़ार से ज़्यादा हाई स्पीड इंटरनेट सैटेलाइट की एक चेन है। स्टारलिंक विश्व का सबसे पहला और बड़ा सैटेलाइट सेटअप है जो लो अर्थ ऑर्बिट में अर्थात पृथ्वी की सब सबसे निचली कक्षा में घूमते हैं। सवाल नंबर तेरह, कौन सी अलार्म घड़ी भागती है? दोस्तों कलोकी नामक एक पहियादार अलार्म घड़ी है जो भागती है और छिप जाती है, जिससे आपको इसे बंद करने के लिए बिस्तर से बाहर निकलने के लिए मजबूर होना पड़ता है। सवाल नंबर चौदह, किस देश में बटर स्टिक बनाया गया है? दोस्तों ब्रेड के ऊपर बटर लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है, विशेषतः जब बटर को फ्रीज में निकल गया हो, लेकिन जापान में बटर स्टिक से इसका भी हल निकाल दिया है। यह किसी ग्लू स्टिक की तरह दिखता है और गोंद की तरह मक्खन भी ब्रेड पर लगाया जा सकता है और आपको चाकू की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। सवाल नंबर पंद्रह, किन हाथियों का वजन छह हज़ार किलो है? दोस्तों एशिया में पाए जाने वाले हाथियों का वजन लगभग चार हज़ार किलो और उनकी ऊंचाई लगभग दो पॉइंट सात मीटर तक होती है। वहीं अफ्रीकन हाथियों का वजन लगभग छह हज़ार किलो तक होता है और यह एशियन हाथियों से बाद होते हैं। इनकी ऊंचाई तीन पॉइंट दो मीटर तक होती है। सवाल नंबर सोलह, दुनिया का सबसे महंगा कबूतर कौन सा है? दोस्तों दुनिया का सबसे कीमती कबूतर बेल्जियम का न्यूकिम नाम की मादा कबूतर है, जिसे चीन के एक शख्स ने चौदह करोड़ पंद्रह लाख रुपए में खरीदा था। सवाल नंबर सत्रह, किस देश में रात में दस बजे बाद टॉयलेट जाना मना है? दोस्तों स्विट्जरलैंड देश में रात दस बजे के बाद और सुबह सात बजे से पहले टॉयलेट का फ्लश यूज करने पर मनाही है। वहां की सरकार का मानना है कि इससे लोगों की नींद में खलल पड़ता है। यहाँ रात में शौच करने की मनाही है, लेकिन यदि आपके शौचालय का फ्लश बहुत शोर करता है और उसके शोर से पड़ोसी की नींद में विघ्न पड़ता है तो यह अपराध है। सवाल नंबर अठारह, किस देश में सोने का पहाड़ है? दोस्तों कांगो में सोने का एक पहाड़ मिला है। इस खबर के फैलते ही बड़ी संख्या में स्थानीय लोग अपने अपने औजार के साथ पहाड़ पर खुदाई के लिए पहुंच गए। ऐसे में कांगो की अथॉरिटी को उस गांव लुहिही में मौजूद इस पहाड़ पर खुदाई को लेकर बैन लगाना पड़ गया। सवाल नंबर उन्नीस, किस देश की लड़कियां कभी नहाती नहीं है? दोस्तों नामीबिया की हिम्बा जनजाति के महिलाओं को बेहद खूबसूरत माना जाता है और उनसे जुड़ी खास बात तो यह है कि वह अपने जीवन में केवल एक दिन, वह भी अपनी शादी के दिन ही नहाती है और बाकी दिनों में वह अपने शरीर को साफ करने के लिए एक विशेष तरह के धुएं से अपने शरीर को साफ रखती है। सवाल नंबर बीस, किस जगह एक भी घास नहीं उगती? दोस्तों अंटार्कटिका महाद्वीप एक ऐसा महाद्वीप है जहां पर घास नहीं उगती है, क्योंकि यह पूरा महाद्वीप बर्फ से ढका हुआ है। यहाँ पर प्राकृतिक रूप से किसी भी तरह की घास मौजूद नहीं है।
सवाल नंबर इक्कीस, दुनिया का सबसे छोटा होटल कौन सा है? दोस्तों दुनिया का सबसे छोटा या मिनी होटल जॉर्डन में है। यह मिनी होटल ईंट और पत्थरों से नहीं बना, बल्कि यह चार पहिया गाड़ी है जिसे होटल बनाया गया है। इस होटल में आपको वो सारी सुविधाएं मिलेगी जो किसी फाइव स्टार होटल में मिलती है। इस होटल में एक रात गुजारने का किराया छप्पन डॉलर है, जो लगभग साढ़े तीन हजार के बराबर है। सवाल नंबर बाईस, जर्मनी में फादर्स डे के दूसरे दिन छुट्टी क्यों रखी जाती है? दोस्तों जर्मनी में फादर्स डे के दिन लोग एक जगह पर इकट्ठा होकर अपनी गाड़ियों में बियर और शराब भरकर उसे खींचकर पूरे शहर में घूमते हैं और उसमें रखी शराब वो बियर पीते जाते हैं। उसका नशा उतारने के लिए अगले दिन छुट्टी रखी जाती है। सवाल नंबर तेईस, किस क्रिकेटर ने तीन बार डबल शतक लगाया है? दोस्तों रोहित शर्मा ने तीन बार डबल शतक लगाया है। रोहित शर्मा का पहला शतक ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दो हज़ार तेरह में लगाया गया था। दूसरा शतक श्रीलंका के खिलाफ दो हज़ार चौदह में लगाया गया था। तीसरा शतक फिर से श्रीलंका के खिलाफ दो हज़ार सत्रह में लगाया गया था। सवाल नंबर चौबीस, प्रेगनेंसी से बचने के लिए सहवास के बाद क्या यूरिन करना चाहिए? दोस्तों अगर आप प्रेगनेंसी से बचने के लिए सेक्स के बाद पेशाब करते हैं तो इस बात को आज ही दिमाग से निकाल दीजिए। इन दोनों का आपस में कोई संबंध ही नहीं है। सेक्स के बाद प्रेगनेंसी से बचना चाहते हैं तो आप अन्य उपाय आजमा सकते हैं। सवाल नंबर पच्चीस, क्या खड़े होकर पानी पीने से उसका असर घुटनों पर पड़ता है? दोस्तों घुटनों का दर्द ज़्यादातर कैल्शियम की कमी से होता है और मैग्नीशियम की कमी से अनिद्रा होती है। पानी में सबसे कॉमन लवण कैल्शियम और मैग्नीशियम होते हैं। दिन भर में हम जितना पानी पीते हैं उसमें हमारी कैल्शियम और मैग्नीशियम की ज़रूरत पूरी हो जाती है। पानी बैठकर धीरे धीरे पीने से ये लवण हमारे मुंह और आहार नली में अच्छे से सोख लिए जाते हैं, जिस कारण हमारी हड्डियां मजबूत रहती है। वहीं अगर आप खड़े होकर जल्दी जल्दी पानी पीते हैं तो पानी तुरंत पेट में पहुंच जाता है। इसलिए बैठकर छोटे छोटे घूंट में पानी मुंह में भरकर पूरे मुंह में घुमाएं और धीरे धीरे निकले।